नमस्कार में रंजन सनी और आप देख रहे हैं बिजनोर एक्स्प्रेस जनपद बिजनोर के अव्यलगर छेतर के गाउं शहापुर जमाल में पानी की टंकी के लिए बोरिंग वन निर्मान कार्य चल रहा है जिसके चलते भूमी में पूर्व में खड़े पेड़ों को काटने के मामले में ग्रामीन वर्टमान ग्राम प्रधान के पक्ष में लाम बंध हो गए महरी सिंग और राम्चंत सिंग आदि का कहना है कि पूर्व प्रधान के कारेकाल के दरान खड़े कुछ पेड़ों को उसी समय काटा गया था वर्तमान ग्राम प्रधान की ओर से जब भूमी नलकूब विभाग को सौपी गई उस समय वहाँ पर किसी प्रकार के पेड नहीं खड़े थे दो-चार छोटे-छोटे पेड थे वह नलकूब विभाग ने अपनी निर्मान सुविधा के लिए काटा है वहीं दूसरी और गाउं में एक पक्ष के कुछ लोगों ने ग्राम प्रधान पर भूमी में खड़े काटे गए लाखो रुपए के पेडों की जाँच करा कर आवशक करवाही कराने की बात कही अब जिलगर से हमारे समवाद आता संगम चोहान की अरिपूर्ट यह बाइस चार को करा था है बाइस चार जी दोजार बाइस को दोजार बाइस जी इसका प्रस्ताब मेरे से पहले भी हुआ है लेकिन उससे में टंकी बन नहीं पाई थी यह पुरानी प्रधान ने करा है अब आप सब लोग क्या चाहते हैं हमें चाहते हैं जो का रहे चलता रहे तंकी बंदी है तंकी बंदी रहे आप सब लोग यहां ग्रामेन इकटे हुए है जरा सब बताओ क्या ना भाई साब का मेरे नाम प्रेम राज अचार यह तंकी यहाँ पर बन रही है इस जमीन पर क्या विवाद है जरा सब बताओ इस बारे में इस पर लगवार प्यड बताते हैं को जब कोई पीड नहीं था यह अहाज पेड़ था तो अब से चार साल पहले पिछली पिरदान की ओझना में वो पेड़ तो निकाल दे गए हैं यहाज पता लगा कर आई कि आम के अमरूत के यह पेड़ थे वो पेड़ थे उसमें क्या है जुद तही प्ता इनम है पिछली यह जो अपूले घुदणा मे मलिक पी ओबी कॉंट्रेक्टर इस स्पेशल फॉल सिलिंग जिपसम सेलिंग वॉल सेलिंग बढ़िया क्वालिटी उचित दामों पर करवाने के लिए संपर करे मलिक पी ओबी कॉंट्रेक्टर नूर मजिद वाहिद नगर नजीवबा पिजनौर की सभी ताज़ा खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सबस्क्राइब करें